और गर्म हवाओं के थपेड़े को देखते हुए मुखेमत्वी विश्णोदेव साय ने लोगों से सावधानी बरतने और इससे बचने का आग्रे किया सीमसाय ने लोगों से खुद का और परविजनों का ख्याल रखने की बात कही है सीमसाय ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक वीडियो संदेश भी जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा कि प्रियेच 36 कडवासियों विगत कुछ दिनों से प्रदेश में तापमान में भारी विद्धी हुई है जुलसाने वाली गर्म हवाओं के थपेडे चल रहे हैं जिसके चलते गर्मियों और लू से बचाफ के लिए आवश्वक सावधानी बरते हैं सीमसाय ने कहा कि आप सभी से मेरा आग्रे है कि सुरक्षित रहें सतर्क रहें अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखें आवश्वक कार्य होने पर ही घरों से सावधानी से निकलें और लू लगने या तवियत खराब होने की स्थिती में तदकाल अस्पताल जाएं क्योंकि सावधानी में ही समाधान है धनेवाज जय जोहार जय चतिसगर गौर्टलब है कि पिछले कुछ दिनों से प्रदेश में बेताहाशा गर्मी पड़ रही है मौसम विभाग ने भी आगामी कुछ दिनों तक हीट वेफ के जावी रहने की बात कही जिसके चलते सेमसाय ने लोगों से आवश्चक सावधानी बरतने का आगरे किया प्रिये चतिसगर वासियो जय जोहार जय चतिसगर विगत्रुफ दिनों से प्रदेश में तापमान में भारी ब्रिदी हुई है जुलसाने वाली गर्म हवाओं के धुपेडे चल रहे हैं जिसके चलते गर्मी और रूप से बचाव के लिए आवश्चक सावधानी बरतने आप सभी से मेरा आगरे हैं इसुरक्षित रहें सतर्क रहें अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखें आउस्टर कार्व होने पर ही भरों से सावधानी से निकलें धूप में सीर और कान को कपड़े से अच्छी तरह से बांधें पानी अधिक मात्रा में पिएं अधिक पसिराने की स्थिती में वा क्योंकि सावधानी में